हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? उम्मीद है सब अच्छे होंगे। हम कर रहे हैं Haryana gk के टॉप एमसीक्यू क्वेश्चनों की सीरीज। उसी सीरीज को हम आगे करते हैं। आज की सीरीज में भी हमने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेलेक्ट किए, तो आज की सीरीज में भी आप लास्ट तक बने रहिएगा और जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो बिना देरी के हम आज की टेस्ट सीरीज शुरू करते हैं। आज की सीरीज का फर्स्ट क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सा पेड़ हरियाणा का राजकीय पेड़ है? तो हरियाणा का राजकीय पेड़ कौन सा है? तो हरियाणा का राजकीय पेड़ का नाम बिल्कुल साधारण क्वेश्चन है भाई, तकरीबन सभी को पता है हरियाणा का राजकीय पेड़ कौन सा है। तो हरियाणा का राजकीय पेड़ का नाम क्या है? पीपल का पेड़। क्या हरियाणा का राजकीय पेड़ है? राज्य पेड़ कौन सा आएगा हरियाणा का? पीपल का पेड़। बिल्कुल साधारण क्वेश्चन है, तीन इसका राइट आंसर हो जाएगा। और सभी को ऐसे क्वेश्चन पता भी होना चाहिए, हरियाणा का राजकीय पशु कौन सा है, हरियाणा का राजकीय पेड़ कौन सा है, तो ये सभी को आने चाहिए। हरियाणा का राज्य पेड़ कौन सा आएगा? पीपल का पेड़। तीन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आता है आपकी स्क्रीन पे, हरियाणा के किन दो जिलों में विशेष पर्यावरण अदालतें स्थापित की गई हैं? तो हरियाणा के दो जिले ऐसे हैं जहां पर पर्यावरण संबंधित अदालतें स्थापित की गई हैं। तो कौन से दो जिले ऐसे हैं जहां पर पर्यावरण से संबंधित अदालतें स्थापित की गई हैं? तो ये ऐसे जिले हैं जो जहां पर पर्यावरण संबंधित अदालतें बनाई गई हैं, हिसार और फरीदाबाद। हिसार और फरीदाबाद के अंदर पर्यावरण संबंधित अदालतें बनाई गई हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, ये आपसे एग्जाम में पूछा गया है और आपसे नेक्स्ट एग्जाम में भी पूछ सकते हैं। हरियाणा के किन्हीं दो जिलों में विशेष पर्यावरण संबंधित अदालतें बनाई गई हैं? तो हिसार और फरीदाबाद के अंदर बनाई गई है। एक इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आता है आपकी स्क्रीन पे क्वेश्चन, गणगौर का त्यौहार किस माह में मनाया जाता है? तो गणगौर का त्यौहार किस माह में मनाया जाता है? कंफ्यूज हो जाओगे आप ये क्वेश्चन देख के, क्योंकि जो माह है वो दो दिए गए हैं इनमें, जनवरी फरवरी, नवंबर दिसंबर, फरवरी मार्च या मार्च अप्रैल। तो इसमें आपको डिस्टर्ब नहीं होना। गणगौर का त्यौहार किस माह में मनाया जाता है? मार्च अप्रैल के अंदर मनाया जाता है। इसको अच्छी तरीके से याद कीजिएगा। फरवरी मार्च भी दिया गया है, लेकिन फरवरी मार्च में नहीं है, ना जनवरी फरवरी में और ना नवंबर और दिसंबर के अंदर। कब मनाया जाता है? मार्च या अप्रैल के अंदर मनाया जाता है गणगौर का त्यौहार। चार इसका राइट आंसर हो जाएगा, मार्च अप्रैल में। नेक्स्ट आता है आपकी स्क्रीन पे, हरियाणा की जीवन प्रत्याशा कितने वर्ष है? तो हरियाणा की जीवन प्रत्याशा पूछा है, इसमें कितने वर्ष आएगी? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो हरियाणा की जीवन प्रत्याशा कितने वर्ष है? पहले से ही टिक किया हुआ, इसका राइट आंसर क्या है? छियासठ पॉइंट दो वर्ष हरियाणा की जीवन प्रत्याशा है। दो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आता है आपकी स्क्रीन पे, हरियाणा में पहला कॉलेज कब खुला है? तो हरियाणा के अंदर पहला कॉलेज कब खुला था? सभी को पता भाई हरियाणा में पहला कॉलेज कब खुला, कहाँ पर खुला है। तो मैंने ये पूछा हरियाणा में पहला कॉलेज कब खुला है, तो इसका राइट आंसर क्या आता है? पहले से ही ठीक है, तो इसका राइट आंसर है उन्नीस सौ छब्बीस। उन्नीस सौ छब्बीस में हरियाणा में पहला कॉलेज खुला है। कमेंट बॉक्स में बताइएगा हरियाणा का जो प्रथम कॉलेज है वो कहाँ पर खुला था, कहाँ पर खुला ये आपने कमेंट बॉक्स में बताना। बिल्कुल साधारण क्वेश्चन भाई, हरियाणा में पहला कॉलेज कब खुला? उन्नीस सौ छब्बीस में। कहाँ पर खुला, कहाँ पर इसकी स्थापना हुई, इसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। तो नेक्स्ट पढ़ते हैं। नेक्स्ट आता है आपकी स्क्रीन पे क्वेश्चन, पंडित दीनदयाल शर्मा ने दूसरा अखबार कौन सा निकाला था? तो पंडित दीनदयाल शर्मा ने दूसरा अखबार कौन सा निकाला था? हरियाणा, रिफाए आम, हिंदुस्तान, नई दुनिया। तो कौन सा निकाला है? रिफाए आम पंडित दीनदयाल शर्मा का दूसरा अखबार है। दो इसका राइट आंसर हो जाएगा, ना हरियाणा है, ना हिंदुस्तान है, ना नई दुनिया है। तो ये रिफाए आम है पंडित दीनदयाल शर्मा का दूसरा अखबार, दो इसका सही जवाब है। तो नेक्स्ट आता है आपकी स्क्रीन पे क्वेश्चन, खेर आदेश अखबार कब शुरू हुआ? तो खेर आदेश अखबार कब शुरू किया गया था? पहली सीटी की इसका राइट आंसर क्या है? चार है। तो खेर अखबार है जो खेर आदेश अखबार, वो कब शुरू हुआ था? इसका जवाब आपको मिल चुका है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपको मिलता है, जाट गजट कहाँ से निकलता है? तो जाट गजट कहाँ से निकलेगा? सभी को पता भाई, बिल्कुल साधारण क्वेश्चन है। जाट गजट कहाँ से निकलता है? तो जाट गजट कहाँ से निकलता है? रोहतक से। रोहतक से निकाला है जाट गजट। किसने निकाला है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है भाई ये। जाट गजट कहाँ से निकलता है? कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो रोहतक से निकलता है। किसने निकाला है? इसका जवाब भी आप कमेंट बॉक्स में दीजिएगा, किसने निकाला और कब निकाला, कब निकाला गया ये जाट गजट है जो रोहतक से कब निकाला गया है और किसने निकाला है, इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपकी स्क्रीन पे, आजाद हिंद फौज के किस सूरवीर ने सबसे पहले मणिपुर की भूमि पर सबसे पहले तिरंगा फहराया था? तो आजाद हिंद फौज का वो कौन सा सूरवीर है जिसने मणिपुर की भूमि पर सबसे पहले तिरंगा लहराया? उस सूरवीर का नाम पूछा, बता दो भाई जल्दी से कमेंट बॉक्स में। आंसर स्क्रीन पे शो नहीं हो रही। तो इसका राइट आंसर क्या आएगा? आजाद हिंद फौज की किस सूरवीर ने सबसे पहले मणिपुर की भूमि पर अपना तिरंगा गाड़ा है, तिरंगा फहराया सबसे पहले मणिपुर की भूमि पर? आजाद हिंद फौज का वो कौन सा सूरवीर है, कौन सा बहादुर है जिन्होंने मणिपुर की भूमि पर सबसे पहले तिरंगा लहराया? तो उस सूरवीर का नाम क्या आता है? तो उस सूरवीर का नाम हम चेक करते हैं, तो उस सूरवीर का नाम आएगा मेजर सूरजमल। तो मेजर सूरजमल ने, जो आजाद हिंद फौज का एक ऐसा सूरवीर है जिन्होंने मणिपुर की भूमि पर सबसे पहले तिरंगा को लहराया। तो मणिपुर की भूमि पर सबसे पहले तिरंगा लहराने वाला आजाद हिंद फौज का कौन सा सूरवीर है? मेजर सूरजमल उसका नाम है। तो मेजर सूरजमल जिन्होंने आजाद हिंद फौज की एक ऐसे सूरवीर हुए हैं आजाद हिंद फौज की सेना में जिन्होंने मणिपुर की भूमि पर सबसे पहले तिरंगा लहराया था। एक इसका राइट आंसर है मेजर सूरजमल। नेक्स्ट आता है आपकी स्क्रीन पे, देश का पहला ग्रीन डाकघर हरियाणा में किस स्थान पर है जहां सौर ऊर्जा का प्रयोग किया जा रहा है? तो देश का पहला ग्रीन डाकघर हरियाणा में कहाँ पर बनाया गया है जहां सौर ऊर्जा का प्रयोग किया जा रहा है? तो कहाँ पर बनाया जा रहा है? तो कहाँ पर आएगा? गुरुग्राम के अंदर। देखो ग्रीन डाकघर, ग्री ग्री आ गया ना, ग्री ग्री गुरु, तो ग्री गुरुग्राम के अंदर ग्रीन डाकघर हरियाणा का पहला है जो जहाँ सौर ऊर्जा का प्रयोग किया जा रहा है। सॉरी, यह हरियाणा का नहीं है, ये देश का है। तो देश का पहला ग्रीन डाकघर है जो हरियाणा में है गुरुग्राम के अंदर, जहाँ पर सौर ऊर्जा का प्रयोग किया जा रहा है। दो इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो आज का सेशन में भी हमने कुछ most important question MCQ test series में किए हैं, तो ये आपको कैसे लगे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और जिन्होंने पिछले सेशन नहीं देखे हैं तो ज़रूर देखिए। अगर आप कंटिन्यू Haryana gk top MCQ series करेंगे तो आपका Haryana gk का बहुत अच्छा रिवीजन होगा, आपको अच्छी तरीके से Haryana gk का फीडबैक मिलेगा, अपनी तैयारी का पता लगेगा। और जिन्होंने पॉलिटी की mcq test series नहीं देखी उनको भी आप ज़रूर देखिएगा। और हमारी बीच बीच में मोटिवेशन की शॉर्ट वीडियो आती है, आप उनको भी देखिएगा। जो आपका सपोर्ट और प्यार है ये हम पर ऐसे ही बनाए रखिएगा, हम आपके लिए ऐसे ही सेशन लेके आते रहेंगे। और जो नेक्स्ट टाइम अच्छे टीचरों के हमारे साथ कनेक्टिविटी हो चुकी है, बहुत अच्छे लेक्चर अदर टीचर्स के भी हमारे साथ आ रहे हैं, तो जल्दी आप जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि नेक्स्ट टाइम बहुत अच्छी क्लास आपको इस चैनल पर देखने को मिलने जा रही है। तो आप ChanakyaNiti यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा आज के सेशन को शेयर कीजिएगा। जल्दी हम नेक्स्ट सेशन में मिलते हैं। तो ये आज का सेशन आपको कैसा लगा सभी साथी कमेंट बॉक्स में फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, रिस्पॉन्स आपने ज़रूर देना है। तो ये आज का सेशन था ओनली टेन क्वेश्चनों का, बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन थे और कुछ नए क्वेश्चन थे जो आपको आज का सेशन में सीखने को मिले। तो दोस्तों तब तक थैंक्स फॉर वाचिंग। जय हिंद, जय भारत। अगले सेशन में जल्दी मिलते हैं।